बात हम करने वाले समाजवादी पार्टी क्योंकि समाजवादी पार्टी के जो बयान वीर हैं, जो बयान बहादुर हैं, उनके बयानों की जो पूरी लाइन है वो फिहरिस्त लंबी होती दिखाई दे रही है, खत्म होती नहीं दिखाई दे रही है और हर बार टार्गेट पर कुम्भ के लिए हिंदू सादू सर्तों के लिए आपके मूँ से बोल फूट रहे हैं कभी मौलाना मजलिस और मस्जित के बारे में आप बताएंगे यह कानूनी बिढमना है कि गांजा पीना प्रदिबंदीत नहीं है गांजा रखना प्रदिबंदीत गांजे कुछ तरीके सर्गड़ा जाता है ऐसे बयान देने वालों को सरकारे रगड़ रही है यह ध्यान रखते हुए बयान देना तो समाजबादी पार्टी नेता अपने फाइड़े के लिए कुछ भी कर सकते हैं देखे अगले साल 25 में कुम्ब होने वाले और उससे पहले अफजाल अंसारी जिनको आप याद कर पा रहे होंगे मुक्तार अंसारी के हिसाब से याद कर पा रहे होंगे माफिया के भाई हैं अफजाल अंसारी ये कह रहे हैं सांसत भी हैं भाला कि अब कह रहे हैं कि कुम्ब में अगर एक ट्रक गांजा भेज दिया जाए तो पूरा खत्म हो जाएगा तेरा अखाड़े आते हैं कुम्ब में सनातनियों का महा परमाना जाता है जो कुम्ब में सनान करता है ऐसा लगता है कि उसमें वैतर्णी पार कर ली इतना पुर्णिय मिलता है और उस कुम्ब की धर्ती पर उस कुम्ब के अवसर पर इतना बड़ा प्रश्ण है साधू संत जो पहुचते हैं जो स्नान करते हैं इतना बड़ा प्रश्ण है ये आस्था पर स्नान पर सनातन पर हर तरह से चोट करने के खुली चूट किसे दी गई है और क्यों दी गई है क्या ये सारी चीजों के जंडा वरदार है या हर चीज में M.Y.E. देखेंगे उसी के हिसाब से बयान देंगा जिसी पर विस्तार से बात करने वाले क्योंकि देखिए आस्थाकिस्तान को एक तरह से अफजाल अंसारी ने तो नशागा अड़ा बता दिया उनके हिसाब से तो महाकुम में सिर्फ नशा होता है आप एक ट्रक गांजा बेजी है वो खत्म हो जाता है इस तरह की बात कर रहे है हुआ क्या बयान दिया अफजाल अंसारी ने जरा आपको पहले हम डीटेल में बता देते हैं उसके बाद सिलसलेवार तरीके से एक एक चीज़ बताएंगे सबसे पहले समझ यह सपा सांसद है अफजाल अंसारी और फिर से विवादत बोल उनका सामने आए माफिया के भाई है मैंने शुरुवात में आपको बताया और संतों के अपमान का जो एजंडा है समाजवादी पार्टी का उसे आगे ले जाते दिख रहे हैं अफजाल अंस इस पर विवादत बयान दे दिया है गांजे को भगवान का प्रसाद और बूटी बता दिया है अफजाल अंसारी इतने पर ही नहीं रुके अपने बयानों से उन्होंने साधू संतों का सीधा सीधा अपमान कर दिया है गांजे को वैद करने की मांग कर रहे हैं अफजाल अ सारी दिखाई दे रहे हैं क्या फाइदे की राजनीती उप्चुनावों की आहट ये बयान देने पर उन्हें मजबूर कर रहे हैं समझाते हैं आपको इस रपोर्ट के जरी उत्रप्रदेश में 11 सीटों पर विधान सभा के उप्चुनावों से पहले सपा प्रदेश की राजनीतिक हवा बदलने की कोशिश कर रही है इस कोशिश में सपा के टार्गेट पर है संत समाज पहले सपा के मुख्या ने संतों का अपमान किया महंतों को मठाधीश बता दिया मठाधीश और माफिया में कोई जादा फर्क नहीं होता अपने मुख्या के एजेंडे को आगे बढ़ाते हूँ सपासान सत अफजाल अंसारी ने प्रदेश में गांजे को वैद करने की मांग लगती है अफजाल अंसारी का तावा है कि प्रदेश में गांजा पीने वालों की महफिल लगती है अब निदावे को मजबूत करने के लिए अब जाल अनसारी ने गांजे को भगवान का प्रस्तात तक बता डाला ये गांजा को हम कहते हैं क्या आप कानून का दर्जा दे के इसे वैद कर दो लेकिन कानून का इतना बड़ा माखोल के उडाते हो लाखो करोनों की संख्या में गांजा पीने वाले लोग खुले आम गांजा पीते हैं पूरी-पूरी महफिल लगा के गांजा पीते हैं बड़े-बड़े धार्मिक आयोजनों में लोग गांजा पीते हैं उसे भगवान का प्रसाद और बूटी करके पीते हैं गानून में उवाज़ और पीने के लिए छूट भकावग अव्जाल अंसारि यही नहीं रुके उन्होंने दावा किया कि लक्नौ से लेकर गाजीपूर तर गांचे की खपत हो रही है और एक सांसद होने के बावजूर वो ये साब रोज देख रहे हैं अफजाल अंसारी का ये अलोकिक गांजा ग्यान यही खत्म नहीं हुआ उन्हेंने गांजे को आस्था के महा कुम्भ से जोड़ दिया सांसद महोदे के मुताबिक महा कुम्भ में शामिल होने वाले संत महन गंजेडी संतों पर अफजाल अंसारी और अखिलेश यादत के ये बयान बता रहे ही कि सपा का एजेंडा फिक्स है वो कुम्भ का अपमान करेंगे वो संतों का अपमान करेंगे और अपने एमवाई फैक्टर को मजबूत करेंगे अधीक और मुक्तार के बार सपा के पास कोई बड़ा मुस्लिम चेहरा नहीं है शायद यही वज़ा है कि पिछले कुछ दिनों से अफजाल अंसारी नए बयान बहादूर बनकर उभरे है वो हर उसे जंडे पर बयान दे रहे हैं जिससे पार्टी के मुखिया खुश हो और उन्हें शाबाजी दे लेकिन सवाल यह कि आफिर अपमान वाली सियासत से सपा क्या हासल करना चाहती है ब्यूर रिपोर्ट रिपाब्लिक भारत जिसमें सनातनी पहुचते हैं साधू संत पहुचते हैं महा कुम्व कोलेकर अब ही से ही भव्य तैयारियां चल रही है तैयारियां पहले से ही शुरू हो गई है देश विदेश से करोडों लोग आते करोडों सनातनी हिंदू आते सनान करते हैं 75 देशों से 25 करोड भक्तों के आने का नुमानी ये तो सभी को इन्होंने प्रश्ण खड़े कर दी एक तरह से अफजाल अंसारी ने सभी पर लाखों की दादात में यहां संत स्नान करते हैं मैं बता रही थी आपको 13 खाड़े तेरा खाड़ों के सादू संत पहुचते हैं इस बार संगम तड़ पर संस्कृतिक ग्राम भी बसाये जाना है तो वहीं क्या ये मालगाड़ी भेजने की बात कर रहे हैं अफजाल अंसारी प्रश्ण नहीं ही है इस ग्राम में 45 दिनों तक संस्कृतिक आयोजन होते हैं हिंदू धर्म से जुड़ा ये बहुत बड़ा परवै श्रदालों को सनातन परंपरा की यहाँ जलक देखने को मिलती है और यहीं वज़ा है कि देश-विदेश से श्रदालों पहुचते हैं मेला शेतर में 30 भव्य थीम अदारित गेट भी बनाई जारे हैं हर तरह से सुसजित भारतिय परंपरा भारतिय संस्कृति को दिखाता हुआ ये भव्य कुम्ब आयोजित होने वाला है और उसको लेकर प्रशन खड़े करते हैं अवजाल अंसारी के तेवाग में एक बार भी नहीं आया कि वो किस तरह से बार-बार सनातनियों पर ट्रशन खड़े कर रहे हैं और ये समाजवादी पार्टी का खेरेक्टर हो गया है सिर्फ अवजाल अंसारी नहीं है बार-बार इस तरह के बयान आते रहते हैं जब आपको बताते हैं तेरा अखाड़ों का जब हम जिक्र कर रहे हैं देखी आपको बताएं तेरा अखाड़ों का इस बार शाही सनान नहीं हो रहा है शायद ये भी बुरा लगा हो समाजवादी पार्टी को क्योंकि इस बार राजसी स्नान हो रहा है बदला गया है अरभी शब्द को हटा दिया गया है क्योंकि अब हम अपने जो अपनी धर्म की चीज़ें अपनी परंपराओं को उनको अपने साथ लेकर आगे बढ़ना चाते हैं कि जो मारी आगे की जनरेशन से उन्हें पता चले देखे तेरा अखाड़े जुना अखाड़ा आतल अखाड़ा आनंद अखाड़े तमाम जो अखाड़े हैं उसके सादू संद पहुँचते पहले वो स्नान करते हैं और उसके बाद लोगों के लिए जो श्रधालू पहुचते हैं उनके लिए मौका होता है इस नान का और यह आस्था से जुड़ा हुआ परवे जिसका इंतजार सालों साल किया जाता है और फिर वो आता है और उसको लेकर इस तरह की हलकी बयान बाजी एक सांसत से आप शायद ऐसी उमीद नहीं करते होंगे